हलो दोस्तों मैं माई के आप सब को साउंडवाला मास्टर के मेरे इस चैनल पर आप सबका स्वागत करता हूं और आज हम बात करेंगे मेडी के ऊपर थुड़ा सा जानकारी लेंगे मीडी क्या है तो MIDI दोस्तों, एक work path है, जैसे हम keyword बजाते हैं, तो जब हम record करते हैं, वो tune आता है, तो हम एक waveform को capture करते हैं, लेकिन MIDI में हम क्या करेंगे, जब हम keyword के जो notes play करते हैं, तो वो directly notes record हो जाएंगे आपके computer में, मतलब उसको future में अगर आपने उसको piano में बजाया है, उस MIDI को, तो future मे आप उसको guitar भी कर सकते हैं, nothing is impossible, वो MIDI में possible है, लेकिन वो playing piano है, और guitar में वो कैसा सुनाई देगा, वो अलग बात है, लेकिन मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि आप अपना instrument change कर सकते हैं, तो चलिए एक छुटा सा project तयार करते हैं, और मैं समझाता हूँ कि कैसे, एक MIDI का, अ F11 प्रेस करेंगे, F11 प्रेस करने के बाद, यहाँ पर मेरे कुछ ज्यादा VHD लोड नहीं किया है, मैंने, सिर्फ समझाने के लिए आपको hyper canvas लोड दिया, तो यहाँ पर एक create करते हैं, तो चलिए पहले लेते हैं drums, तो drums लेने के लिए यहाँ पर देखिए, एक track आ चुका ह है, हम लोग का media track, तो यहाँ पर click करेंगे, तो यह आ जाएगा, यहाँ इसके आने के बाद, यहाँ पर click करने के बाद, यहाँ पर आपना change कर सकते हैं, अपना timber, मैं अभी ले रहा हूँ, एक loop बनाएंगे, तो loop बनाएने के लिए मैं drums ले रहा हूँ, चलिए track को fixed करते हैं, 140 पे, 140 पे, उसके बाद यहाँ पर मैंने select कर लिया, इसको P मार के, P press करके, इसको repeat moon में रख लिया, अभी यहाँ पर आपिया,णा दौस सा recipients, आप ओ् 청ण यहाँ कर्के ले रहाँ आपाया, और आ ढ जख गास सं flavors कर सकते हैं, यह एक्चुली मुझे तकलीफ हो रही है क्योंकि अगर कीवोर्ड होता है तो मुझे बजाने में थोड़ा सा असान होगा और मैं बजा नहीं पाता हूं कीवोर्ड तो मैं सिर्फ आपको दिखाने के लिए माउस पर माउस का इप्रयोग कर रहा हूं कंट्रोल डी इसको आप सिलेट करने के बाद कंट्रोल डी मा रहेंगे तो यह रिपीट हो सकता है इसके चली थोड़ा सा परकुशन अट करते हैं अगर यहां पर आप सुन पा रहे हों कि यह जो पीस है मुझे ठीक से सुना ही नहीं दे रहा जब तो इसको मुझे थाड़ा सा वोल्यम उसको बढ़ाना है यहां पर मैं इसको पूरा तरीके से इसको सिलेट करूंगा और इसके बाद यहां पर तो चलिए यह एक हिसाब से समझ लिजिए हम लोग का लूप मतलब ड्रूम से लूप एक तयार हो गया तो इसमें थोड़ा सा हम बैस गिटार एक तो इसमें थोड़ा ऐड़ करते हैं और एक मीडि ट्राइक अड़ेड कर देंगे एड़ मीडी ट्राइक के बाद फिर से एक ड्रॉअ को लेके खरने के बाद यहां पर देखे और यह अपर प्रोम से ड्लिश्ड इसको आपको लेना है और एक हाइपर कंवास की खासियत है कि आप एक भी इस्ति में तक्रिवन सोला इंस्टूमेट प्ले कर सकते तो अभी में यहाँ पर तो सलेक्टेक्टट है मतलब यहाँ पर मेरा ये चैनल आउ मैं लिए यह इस चैनल में मेरा प्यानो है को इसको मैं चेंज्स करता हूं वहाँ इसमें कर देते हैं बैस कीठार बेस कितार बेस कितार इसको ले लिए लिए है कुछ इसी पैटर में बहुज़ेगा बेस कितार तो इसी को मैंने वहां से कॉपी करके सची बोल रहा हूं मैं बजाना नहीं जानता हूं सिर्फ कुछ नोट्स डालके आपको बताने के कोशिश कर रहा हूं तो चलिए अभी बैस गिटार रेडियो हो गया उसके बाद हम और एक ट्रक है आप यहां पर कर सकते हैं और रेकॉर्ड कर सकते हैं जो भी भजाएंगे वह नोट्स रेकॉर्ड होंगे बाद में आप उसको सही भी कर सकते हैं तो आपको समझ में आ गया है कि किस तरह से आपको ट्राइक एड़ करके फ्ले करना है तो कुछ इस तरह से होगा और मैंने एक प्रोजेक्ट रेडी करके रखा हुआ था आपको समझाने की कोशिश करूंगा तो यह पूरा उसने बजाया है देख लीजिए तो जिसमें जो इंस्ट्रूमेंट डालना है जिसमें जो बजना है उस सारे के सारे इसमें है आप थोड़ा सा एक बार सुन लीजे कापी सुना सुना या काना है यह कुछ बैलेंस ठीक से नहीं है तो यह कुछ ठीक से सुना ही ने दे रहा है इसको आपको अद्जेस्ट करना पड़ेगा हाल lui इसको इसको लामेंस तुना है यह कुछ देजेस्त करने यह कुछ अजर्दस्ट छू, इसको आपको आपको का यज़गा यह आपको आपको कर दो कर दो कर दो कि कौह तटिंबार सीलेक्षैंस भी अच्छे से नहीं हुआ है तो इसलिए थोड़ा सा अच्छा सुना ही नहीं दे रहा है तो तिमर्सलेक्षअं मेडी में काम करने के लिए बहुत जरूरिया तींबर्स जब है आप सेलेक्ट करें तो अच्छा गाने के लिए अच्छा टीम वेर्स की जरुरत पड़ती है तो हड़ड़ी में हूं तो मैं जादा कुछ समझा नहीं पा रहा हूं ग्यारा मिनिट का वीडियो हो चुका है तो कुछ इस तरह से बनेंगे आप आपका प्रोजेक्ट कुछ इस तरह से बनेगा उसके बाद आप इसको जब भी एक्सपोर्ट करें तो आप इसका एक इन और आउट मार्क लेने ठीक है यहां पर लिया गया है उसके बाद पी मार ल आप कुछ यह इस तरह से लिखेगा मैंने इसको अपना नाम दे दिया था मैंसे हैं नहीं मैं आप इसकता का दिया आप से लिखेगा मैंसे लिखेगा मैंसे लिखेगा मैंसें तो दोस्तों कुछ इस तरह से होगा आपका प्रोजेक्ट इस तरह से आपके मीडी में काम करेंगे आप उसके बाद रहती है डविंग की डविंग के बाद मिक्सिंग की मास्टरिंग की मिक्सिंग और मास्टरिंग तो नहीं अलग चीजे हैं उसको भी में बताऊंगा और कुछ मेरे फ्रेंड्स हैं जिन्होंने बोला है कि मुझे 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 हैल्प करेंगे वो भी साउंड इजिनिस हैं और मैं बता दूँ कि मैं एक विजियल डिरेक्टर हूं उसके साथ चैनल को बढ़ाने के लिए तो मैं थैंक्यू को बोलूँगा उन भाही लोगों को जिनने मुझे सपोर्ट करने की सोचा है बात सोचा है कि सपोर्ट करेंगे मुझे चलिए तो आज के लिए इतना ही और थैंक्यू